धन्वन्तरी नगर में रहने वाले राज साहू अपने परिवार के साथ आराम से बेड रूम में पलंग पर अराम कर रहे थे कि अचानक उन्हें पलंग में साब दिखा, साब दिखते ही राज साहू के परिवार के होस उड़ गए सबी लोग कमरे से बाहर आ गए और फिर सर्पिविशेसक गजेंदर दुवे को सूचना दी सर्पिविशेसक गजेंदर दुवे सूचना मिलने के बाद रास साहू के घर पहुचे तो देखा कि बेड रूम में पलंग के नीचे 6 फिट लंबा साप बैठा हुआ है गजेंदर दुवे ने बताया कि यह धामन प्रचाती का नर साप है जो की नाम मातर को जहरीला होता है जैसे ही गजेंदर दुवे ने साप पकड़ने की कोशिश की तुवे पलंग में अपने आप को लपेट लिया जिसके बाद बामुश्किल उसे पकड़ा गया सर्पे विशेसक गजेंदर दुवे ने बताया कि ठंड के समय अकसर यह साप धूब सेकते दिख सकते हैं यह साप किसी को नुकसान नहीं पहुचाता है यह जरूर है कि अगर इसे परिशान किया जाय तो यह हमला करने से भी पीछे नहीं हटता है सर्पे विशेसक ने धामल साप को पकड़ कर इसे बर्गी के जंगल में छोड़ दिया सर्वे सुविधायोग नैशनल होस्पिटल समान तिराहा रीवा में अब कैंसर का सफल उपचार और आपरेशन की सुविधा उपलप्त है हमारे यहां मिल रहा है आयश्मान भारत निरामय योजना का लाप आयश्मान जन आरो के योजना के तहट सभी प्रकार के मेडी क्लेम की सुविधा उपलप्त है हमारे यहां लेजर कैंसर, अस्थी रोप, एंडोस्कोपी, लेप्रोस्कोपी एवं प्रसूती रोप का अनुभवी चिकित्सकों के त्वारा उप्चार किया जाता है कैंसर के इलाज एवं आपरेशन अबरीवा के नैशनल अस्पिताल में उपलप्त है नैशनल होस्पितल के संचालर डॉक्टर अखिलेज पतेल के द्वारा उपलप्त करवाई जा रही है सभी सुविधाएं आईसमान से संबंधित किसी भी प्रकार की जानकारी के लिए संपर्क करे मोबाइल नंबर 9691288560 या फिर संपर्क करे 7566831551 पर हमारा पता है नैशनल होस्पितल समानतिराहा रिवा संपर्क करे 07662359974 या फिर संपर्क करे 86028859900 पर झाल